हेलो दोस्तो मैं पवन मलिक आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल टेक्निकल मलिक में तो दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे ऐसे एक कंप्पिटर कोर्स के बारे में अगर आप जल्दी जॉब करना चाहेते हैं आपने अपनी पढ़ाई कंप्लीट कर लिया और आप जल्दी जॉब करना चाहेते हैं तो यह आपके लिए बेस्ट कोर्स होगा यह कोर्स जो है आप 10th आपने पास कर लिया है तो भी आप कर सकते हैं और 10th के साथ साथ यह कोर्स करने के बाद भी आप जॉब कर सकते हैं या आपने 12th पास किया है तो भी आप यह कोर्स कर सकते हैं चाहे किसी भी स्टीम से और या आप graduation कर रहे हैं जैसे कि college हो गए, school हो गए, या company हो गए, या office बगएरा हो गए, सबी जगापे इस तरह ये जो course है, इसकी काफी ज़्यादा requirement है, इस course को करते हैं तो जल्दी job मिलने के जो chances है, वो काफी ज़्यादा होते हैं, तो आज इसी के बारे में बात करेंगे detail से कि वो कौन सा course है, और उसको आप कहां से कर सकते हैं, तो दोस्तो इस course का नाम जो है, वो है basic computer course, तो दोस्तो ये काफी institute है, आपके आसपास काफी institute होंगे, छोटे छोटे बड़े, mostly सभी institute जो है, जो भी computer institute होते हैं, वो सभी ये जो computer basic course है, ये कराते हैं, तो वहाँ से आप ये course कर सकते हैं, अगर आपने 10th pass कर लिया है 12th pass कर लिया है graduation कर लिया है और आप चाहते हैं जल्दी job करना आपकी financial problem है भई आपको तो आप जल्दी job करना चाहते हैं तो आप इसके base पे जो है ये course कर सकते हैं अब बात कर लेते हैं कि इस course में आपको क्या क्या जो है वो सिखाए जाएगा जैसे कि एक software होता है ms office आप सभी लोग जानते हों कि computer का software होता है ms office उसके काफी part होते जैसे कि ms excel हो गया ms word हो गया ms powerpoint हो गया इस तरीके कि उसके काफी part होते तो उन सब के बारे में आपको इस course में पढ़ाए जाएगा और इसमें internet use करना mail वगयरा drop करना इस तरीके का जो है यह भी आपको सिखाए जाएगा और जैसे कि print out वगयरा निकालना या कोई paper वगयरा है उनको scan वगयरा करना फोटो कोपी वगयरा कराना करना यह सब काम जो है यह basic जितने भी basic work होते अपको इस course में सिखाए जाएंगे तो इस course की fees के वारे में बात कर लेते हैं इस course की जो fees है वो 5000 के 6000 की असपास होते है और डपेंड़ करती है कि आप किस तरह के institute से जो है आप यो कोर्स कर रही है तो थोड़ा उस पर depend होती है वैसे mostly जो है 5000 से लेकर 6000 के बीच में इसकी fees होती है और ये 4-5 मंत का ये course होता है basic computer course जो है 4-5 मंत का होता है तो इसमें यही फाइदा है कि कम पैसों में आप ये course कर सकते हैं और जल्दी ये course खतम हो जाता है और इसमें mostly जितनी भी basic knowledge होती है computer की वो सारी जो है आपको सिखा दी जाती है बस थोड़ा सा ध्यान ये रखें कि जिस भी institute में आप admission लें थोड़ा सा उसका follow up ले ले पहले से पता कर लें जो student वहाँ पर पढ़ रहे हैं कि इनका सिखाने का तरीका कैसा है कैसा सिखाते हैं वो थोड़ा वा से आप पता कर लें बाकी इस course को करने के बाद जो है job तो आपको normally आराम से मिल जाएगी चाहे थोड़ी salary starting में कम मिल जाए मगर job जो है वो आपको आराम से मिल जाएगी तो इसमें आप बात कर लेती कि salary वगेरा जो है क्या होगी अगर दोस्तों आप यह course करते हैं जैसे कि 12 या 12 आपने पास किया हुआ है उसके base पे आप यह course करते हैं और आप job के लिए जाते हैं आप freser है तो आपको यहाँ पे 10,000 से लेके 12,000 तक salary मिल जाएगी वहीं पे आपने best course है basic computer course यह course आप कर लें और उसके बाद जो है आप अपने आसपास कहीं पे भी जहाँ पे office वगेरा हो college university या इस तरीके से वहाँ पे आप apply कर सकते हैं तो job जो है वह आपको जल्दी मिल जाएगी तो I hope दोस्तों आपको clear हो गया होगा कि आप यह course जो है basic computer course किस तरीके से कर सकते हैं अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like करें और ज्यादा से ज्यादा आपने friend के साथ share करें जिनको इस तरह के course वगेरा की requirement है तो आप उनके पास हमारी इस वीडियो को share कर सकते हैं और जो लोग हमारे चैनल पर पहली बार है वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को subscribe करें बैल बटन पर किलिक करें जिससे future में हम इस तरह के course लेटर को वीडियो अप्लोड करते हैं उसका notification आपको मिल सके तो चलिए दोस्तो जैहिन जैभारत